नमस्कार मित्रों, Read and pass GS में फिर से आपका एक बार स्वागत है। और आज आप बोर्ड पे जो मीनिंग दिख रहे होंगे, इसके पहले हमने एक मैजिकल इंग्लिश आपके सामने प्रस्तुत किया था कि vocab को कितना इजी तरीके से हम कैसे याद कर सकते हैं। आज भी हम कुछ ऐसे कुछ नया कंसेप्ट लाए हैं जिसके मदद से आप बहुत सारे vocab को आप आसानी से याद कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लोग बिना देरी किए हुए आते हैं टॉपिक पे। तो यहाँ पे देखिए कुछ वर्ड दिख रहा होगा, एंथ्रोप। क्या दिख रहा है? एंथ्रोप है, I S T, I A N या लॉजी, ये सारे आपको वर्ड दिख रहे होंगे। तो आपको केवल अगर इतना वर्ड आप याद कर लेते हैं तो आप मान के चलिए कि आपको डिक्शनरी का चार पाँच सौ मीनिंग याद हो गया। तो आप इन सारे वर्ड को याद कर लें, क्योंकि अगर 500 मीनिंग की बात किया जाए तो एक तरफ 500 मीनिंग को याद कीजिए और एक तरफ इतना मीनिंग को याद कीजिए, तो आपको जाहिर सी बात है कि इतना मीनिंग याद करना ज़्यादा आसान होगा। तो आपको बस ये दिमाग में रखना है, देखिए कोई भी मीनिंग का एक नियम होता है बनाने, क्योंकि आपको छब्बीस अक्षर है अल्फ़ाबेट में, है ना, छब्बीस अक्षर छब्बीस लेटर, उसी छब्बीस लेटर से आपको पूरा डिक्शनरी को गढ़ा गया है। उसी वर्ड को आगे पीछे करके हम लोग नया शब्द का निर्माण करते हैं मित्रों। तो अब उन सारे वर्ड को आगे पीछे करके हम निर्माण करते हैं। तो कुछ जो आपके इंग्लिश ग्रामेरियन थे उन्होंने एक रूट वर्ड को डेवलप किया कि भाई उतना मीनिंग को बनाना थोड़ा मुश्किल है, तो कोई एक आसान तरीका खोजा गया। तो यही आसान तरीका है बॉस, जो रूट वर्ड हम लगा करके नए नए मीनिंग का निर्माण करते हैं, तो आपको बहुत आसानी हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आपका एंथ्रोप है, आपको दिमाग में रखना है कि एंथ्रोप का मतलब क्या होता है, मानव होता है। और यहाँ पे I S T या आई ए एन, यानी किसी मीनिंग के अंत में अगर आपका I S T या फिर आई ए एन लगा रहे तो आप समझ लीजिए कि उसका अर्थ आपका विशेषज्ञ या व्यक्ति निकलेगा। इसके बाद जिस मीनिंग में आपका लोजी शब्द लगा हो तो लोजी का मतलब होता है विज्ञान, जैसे आप देखते होंगे बायोलॉजी, है ना, तो लोजी शब्द लगा हुआ होगा तो आप समझ लीजिए कि उसका अर्थ विज्ञान से या फिर विशेषज्ञ भी कह सकते हैं, लेकिन विज्ञान ही रखिए। लोजी शब्द आपका विज्ञान को बताता है। आई सी या ए एल, आई सी या ए एल लगा रहे किसी मीनिंग के अंत में तो आप समझ लीजिए कि उसका अर्थ निकलेगा संबंध बताता है, संबंध बताता है। यहाँ पर मिशन का अर्थ मतलब घृणा रखना है और फील का यहाँ पर प्यार रखना है। प्यार यानी मिशन माने घृणा याद रखना है और फील माने प्यार रखना है। एल वाई का मतलब आपका से रिलेटेड आपको रखना है याद। इसके बाद से संबंधित या फिर यहाँ पे देखिए एक वर्ड है मोनो। मोनो मतलब याद रखना है एक, मोनो मीन्स क्या याद रखना है एक। गेमी मतलब विवाह, गेमी मतलब क्या रखना है याद, विवाह। यहाँ पर बाई का मतलब रखना है दो। बाई शब्द आपका जहाँ पर भी आपका, जैसे आपका बाइसिकल दो चक्का वाला, तो बाई का मतलब दो रखना है दिमाग में। ट्राई मने तीन, जैसे आप देख रहे हो रिक्शा है ना, जिसमें आपका तीन चक्का होता है, तो ट्राई साइकिल मतलब हो गया तीन चक्का वाला यानी रिक्शा, ठीक है। इसके बाद पोली मने अनेक, और ओ यूज का मतलब होता है भरा होना या ग्रसित होना। और वाई भी लगा रहा है तो कहीं कहीं आप प्रथा समझ सकते हैं। यहाँ पर एक और वर्ड है ism, I S M, ism अगर रहे तो समझ लीजिएगा सिद्धांत। और गायनी मतलब होता है औरत, है ना। अब देख लीजिए अगर इतना मीनिंग आपको याद हो गया होगा तो समझ लीजिए कि आप 500 मीनिंग याद कर लिए। अब देखिए कैसे आपको बताऊंगा मैं आगे। अगर आप इतना वर्ड को याद कर लिए होंगे तो आप मान लीजिए कि आपको डिक्शनरी का चार पाँच सौ मीनिंग आपको आसानी से याद हो गया होगा। तो आपको याद रखना है गायनी मतलब औरत, इज मतलब सिद्धांत, एंथ्रोप मतलब मानव, I S T I N माने विशेषज्ञ, लोजी मतलब विज्ञान, आई सी या ए एल संबंध बताता है, मिशन माने घृणा, फील माने प्यार, एल वाई यानी संबंध बताता है, मोनो माने एक, बाई माने दो, गेमी मतलब विवाह, ट्राई मतलब तीन, पोली माने अनेक, और यहाँ पर ओ यूस माने भरा होना, वाई मतलब प्रथा। तो ये अगर वर्ड आपको याद हो गया होगा तो चलिए हम लोग इससे जो निर्मित शब्द है उसको हम देख लेते हैं, कितना आसान हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पे देखिए एक वर्ड लिखा हुआ है एंथ्रोपोलॉजी, हमको नहीं पता है कि इसका अर्थ क्या है और केवल ये पता है तो आप देखिए इसका आसानी से अर्थ निकाल लीजिएगा। एंथ्रोप और यहाँ पे लोजी, आपको बताएं कि एंथ्रोप मीन्स क्या होता है, मानव, और लोजी मीन्स क्या होता है, विज्ञान। तो यहाँ पर क्या हो गया, मानव विज्ञान, यानी आपको क्लियर हो गया कि इसका अर्थ जो है। तो यहीं पे देखिए जहाँ पे लोजी लगा वो आपका रूट वर्ड के रूप में लगा, क्लियर हो गया। दूसरा हम लोग आते हैं एंथ्रोपोलॉजिक। यहाँ पे देखिए एंथ्रोप मतलब क्या होता है, मानव। एंथ्रोप मीन्स क्या होता है, मानव, और लोजी मीन्स क्या होता है, विज्ञान। और अगर आई सी लगा हुआ है तो संबंध बताता है, यानी वैसा विज्ञान जिस मानव से संबंधित हो। इसके बाद एंथ्रोप माने आपका क्या है यहाँ पे पता है, मानव, और लोजी मतलब क्या, विज्ञान।
और यहाँ पे I S T लगा हुआ है। देखिए आपको I S T कहीं पे बताए होंगे, I S T जहाँ पर भी लगा रहे उसका मतलब होता है विशेषज्ञ। तो मानव विज्ञान विशेषज्ञ को क्या बोलेंगे? एंथ्रोपोलॉजिस्ट। देख रहे हैं ना, यहाँ पर मिस मने होता है घृणा और एंथ्रोप मने मानव, यानी किससे घृणा? मानव से। किससे घृणा? मानव से। इसी को अगर आपको कर दें मिसेंथ्रोपिस्ट, मिसेंथ्रोपिस्ट, अगर I S T आगे आ जाएगा तो यहाँ पे देखिए मिसेंथ्रोपिस्ट, तो मानव से घृणा करने वाला व्यक्ति, क्योंकि यहाँ पे देखिए मिस मने घृणा, लोजी मने आप एंथ्रोप मिस मानव, और I S T लगा हुआ यानी विशेषज्ञ यानी व्यक्ति, यानी मानव से घृणा करने वाला व्यक्ति। इसके बाद यहाँ पे देख लीजिए वर्ड है फिल, फिल मने प्यार, एंथ्रोप मीन्स क्या होता है? मानव, यानी किससे प्यार करना? तो मानव से प्यार करना, है ना। इसके बाद अगर यही से कह दें फिलेंथ्रोपिस्ट, तो फिलो मतलब हो गया प्यार, एंथ्रोपिस्ट माने मानव और I S T माने प्यार, यानी मानव से जो प्रेम करता है मानव प्रेमी कह सकते हैं उसको, है ना। तो देख रहे हैं कितना आसानी से आपका अर्थ निकल जा रहा है। यहाँ पर देखिए गेमस, यहाँ पे मिसो, यहाँ पे ओयूस, तो यहाँ पे तो मिसो माने घृणा, गेमी माने विवाह और ओयूस मतलब भरा पड़ा, यानी वह व्यक्ति जो एकदम विवाह से नफरत करता हो, विवाह का नाम लीजिए तो वो उसका खून खोलता है, मतलब बिल्कुल वो विवाह से काफ़ी दूर रहता हो। तो यहाँ पे आपको समझ में आ, गेमस माने विवाह से भरा हुआ, लेकिन कैसा, घृणा करने वाला। यहीं पर देख लीजिए फिलोगेमिस्ट हो जाता है, तो फिलो मतलब क्या हो जाता है? प्यार, गेमिस्ट मतलब क्या हो जाता है? विवाह, और I S T लगा हुआ है तो व्यक्ति, यानी विवाह को पसंद करने वाला व्यक्ति। नहीं, अगर आप 18 साल के उम्र में हैं या एडोलेसेंस से पार हैं तो आप इसकी इच्छा रखते हैं, है ना, ठीक है। तो आप ये है फिलोगेमस, वैसा व्यक्ति जो प्यार में डूबा रहना, दम सराबोर रहना, ठीक है, यानी विवाह में पूरा ये रखना, इंटरेस्ट रखना, है ना। इसके बाद मोनोगेमी, मोनो माने क्या होता है? एक होता है, और गेमी मतलब क्या होता है? विवाह होता है। तो एक विवाहिक यानी एक विवाह करना, नहीं। इसी में अगर हम I S T जोड़ देंगे, I S T जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा? मोनोगेमिस्ट, यानी एक विवाह करने वाला व्यक्ति, नहीं, एक विवाह करने वाला व्यक्ति, यानी बहुत सारे ऐसे दुनिया में लोग हैं जो एक शादी में विश्वास रखते हैं। इसके बाद बाईगेमी यानी दो विवाह, अगर बाईगेमिस्ट कर देंगे तो क्या हो जाएगा? दो विवाह करने वाला व्यक्ति।
समाज में ऐसे भी बहुत लोग हैं कि कुछ जाति धर्म का तो नाम नहीं लूँगा, लेकिन कुछ ऐसे जाति धर्म हैं जो एक से अधिक शादी में विश्वास रखते हैं, है ना। इसके बाद ट्राइगेमी, तीन विवाह करने वाला, है ना, एक से अधिक विवाह करने में जो विश्वास रखता है, या ट्राइगेमिस्ट कर दें तो तीन विवाह करने वाला व्यक्ति की बात कर दें तो ट्राइगेमिस्ट, है ना। इसके बाद आपका देख लीजिए और भी हो सकता है यहाँ पे पोलीगेमिस्ट, पोली मतलब अनेक विवाह करने वाला, जैसे आपका बिंबिसार की 500 रानियाँ थी, है ना। तो पोली मने अनेक, मोनो मने एक, यानी मोनो यानी एक शादी, और यही देखिए पोलीगेमिस्ट अनेकों शादी। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो तीन चार पाँच हज़ार शादियाँ तक कर लेता है ना। हमेशा मिलने को GS में मिलता है कि फलाना ने 100 शादी किया, निन्यानवे शादी किया, अस्सी शादी किया। तो आप सोच लीजिए कि पोली माने होता है अनेक, अनेकों शादी का। आपके यहाँ ही उदाहरण है बिंबिसार, जिसकी 500 रानियाँ थी। इसके बाद गायनो माने औरत और लॉजी माने विज्ञान, यानी औरत का विज्ञान। यही कर देंगे गायनेकोलॉजिस्ट तो स्त्री रोग विशेषज्ञ होगा, या स्त्री के बारे में जानकारी रखने वाला लोग, तो उसको गायनोकोलॉजिस्ट बोलते हैं, यानी स्त्री रोग विशेषज्ञ। तो आप यहाँ पे मित्रों देखे होंगे कि थोड़ा सा मीनिंग को याद करके हम हज़ारों मीनिंग का निर्माण कर सकते हैं, या डिक्शनरी में जितने भी निर्मित इस प्रकार का मीनिंग है उसको हम आसानी से याद कर सकते हैं। तो फिर हम नेक्स्ट डे जो है फिर एक नए कंसेप्ट के साथ आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। इसको बार-बार आप पढ़ते रहें।